अब सब्सक्राइब चिकन बनायानी जो के मेरी सिगनेचर रिसिपी है वहाद मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं वीडियो स्टाट करने से पहले है मेरे चानल को सबस्क्राइब कीजिए अगर रिसिपी अच्छी लगे तो कमेंट करना ना भूलिएगा लाइक करना बूलिएगा सनदा रिसिपी सबसे पहले जी यहां पे मैंने 1 कीजी राइस ले ली है इनको अच्छे से साफ करके हमने सोक कर देना बिगो देना तकरीबं 10-15 मिन्ट के लिए उसके बाद जी यहां पे बॉाइल करना है वाटर को पानी को हमने राइस के लिए यहां पे 1 टेबल स्पून अकॉर्डिंग टू यूर राइस हमने उसके हिसाब के मताबिक इसमें डाल देना है नमक और थोड़ा सा गरमसारा डालेंगे तेज़ पदा दाल चीनी बड़ी एलाइची छोटी एलाइची काली मेर्ट जीरा यह आड़ करेंगे अलमस्ट 1 टेबल स्पून उसके बाद इसमें आड़ करेंगे ग्रीन चीली दो से तीन ग्रीन चीली ले ले लेनी है वह आपने आड़ करनी है बीच में ब्रियानी में जब तक राइस का टेस्ट ना आये तब तक अच्छा नहीं लगता बहुत फीके पीके राइस भी अच्छा नहीं लगते हैं यहां पर पानी हमारा बॉइल हो चुका है अब जी हम इसमें आड़ करेंगे राइस जो हमने भीगो के रखे थे 10 तू 15 मिनट्स के लिए और यहां पर अब हम राइस को बॉइल करेंगे यहां पर जी मैं वन टी स्पून के लगबग विनिगर डाली हूं सिर का जो के राइस को तूटने नहीं देता बहुत अच्छे से खिले के लिए राइस बनते हैं यहां पर जी आठ से 10 मिनट्स के लिए तकरीवन हमने राइस को बॉइल करना है एक कनी छोड़नी है जो कि दम में अच्छे से बन जागो खो जाएगी गल जाएगी यहां पर एक कनी छोड़के हमने राइस को बॉइल कर लेना है राइस को बॉइल करने के बाद हमने किसी स्टेनर में इसको स्टेन कर लेना है पानी गिरा देना है और उसके बाद थोड़ा से थंड़ा पानी डालके इस तरीके से राइस रड़ी कर लेने है यहां वे जी मसाला बनाते हैं सबसे पहले ऑईल डालेंगे और मुस्ट वन कब ऑईल गरम हो जाए तो उसके बाद हम इसमें आड़ करेंगे प्यास तीन मीडियम साइज की मेरे बस प्यास ते उसको अच्छे से बारिक-बारिक सा स्लाइस कर लेना है आपने और अब हम इसको फ्राई करेंगे जब तक यह अच्छा सा गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते हैं बहुत हाई फ्रेम पे नहीं फ्राई करेंगे फॉरण प्यास जलने लग जाता है सो मीडियम फ्रेम पे इसको अच्छे से फ्राई करेंगे प्यास को तीन सुचार मिंट के और इसमें एड़ करेंगे लसन अद्रक का PASTE 1 TBS अब हमने इसको नहीं करना है उच्छे से इतना फ्राई करना है कि चिकन का कलर चेंज हो जाए यहां पर जी टैन मिनिट के लिए हमने इसको कवर कर दिया था चिकन हाफ कुख हो चुक है कि कलर चींज हो चुक है अच्छा से अच्छा से मीडियम फ्लेम पे रखे आपने इसको फ्राई करने इसमें कोई पानी वगएर आड़ नहीं करेंगी हम उसके बाज इसमें हम डालेंगे टमाटर यहां में मेरे पास तीन टमाटर थे ब्लंड कर लिया था मैंने उनको आप चाहें तो क्यू उसमें भी काड़ के टमाटर आड़ कर सकते हैं तहीं डालेंगे वन कप उसके बाद इस spices की बारी आती है यहां में spices हम add करेंगे salt लेंगे according to your taste रडचिली लेंगे 1 tablespoon धन्या पाउडर लेंगे 1 tablespoon बर्यानी मसाला लेंगे 4 tablespoon गरम मसाला लेंगे 1 tablespoon हल्दी लेंगे 1 teaspoon यह spices इसमें add होंगे अगर आप बहुत extra spices खाते हैं तो आप मजीद 20 में मसाला अड़ कर सकते हैं बट नॉर्मल अगर खाते हैं तो इतना quantity बहुत है अब जिसको अच्छे से हमने बुनाई करने और medium flame कर देने तक के चिकन अच्छे से गल जाए देही और टमाटर के साथ ही मजीद कोई पानी और अड़ नहीं करेंगे 15 मिनिट के लिए बस आप इसको छोड़ देंगे और यह अच्छे से कुक हो जाएगा यहां जी 15 मिनिट सो चुके हैं चिकन अच्छे से कुक हो चुका है और यहां मसाला यह देख लें आप ड़ड़ी हो गया अल्मूस्ट अब हम ऑईल उपर आ चुक है अब हम इसकी बुनाई करेंगे चार से पांच मिनिट के लिए पानी नहीं होना चाईए मसाला मसाला बस होना चाईए बर्यानी आपकी बेस्ट बनती है इस तरीके से जस्ट मसाला मसाला हो पानी बिल्कुल ड्राय हो जाए ड़ड़ी का अब यहां पर सेम कड़ाई में से हमने निकाल लिया है चिकन और यहां पर ऑईल ऑईल नीचे छोड़ दिया है ताक्के राइस नीचे ना लगे अब हम फर्स्ट लेयर देंगे राइस की उसके बाद जी यहां पर जड़ डालेंगे हम चिकन यहां पर कुछ हरी मेर्चे थी मैंने इनको फाइन चॉप्ट करके वो भी चिकन के उपर डाल दिया था बड़ा अच्छा सा टीस्ट आता है एक फ्लेवर आ जाता है ग्रीन चिलीज से भी सेकिंड लेयर अगें राइस की और थर्ड लेयर चिकन की और लास्ट लेयर अगें यहां पर जी राइस बॉइल राइस की और इसको हम कर देंगे सेट उपर से जी टॉपिंग के लिए हम डालेंगे यहां पर पुदीना बहुत ही अच्छी सी खुश्बू आती है लीमू डालेंगे कटे हुए बारी कटे हुए लीमू एड़ करेंगे उसके बाद जी आपके पास यालो कलर हो तो यालो औरेंज हो तो औरेंज आप वो एड़ करें कलर एड़ करें थोड़ा सा पानी में मिक्स करके वो एड़ कर दें और लास्ट में यहां पर ग्रीन चिलिज जाएंगी और उसके बाद जी दम तक्रीबन दस से पंदरा मिन्ट के लिए हमने लो फ्लेंपेस को दम दिया और यहां पर जी हमारे राइस रड़ी हो चुकी है उम